तो Hello friends, आज ना मैं बना रही हूँ आप सबके लिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही healthy recipe, जिसे खाने के बाद पेट काफ़ी लंबे समय तक भरा रहेगा और बहुत ही ज़्यादा healthy और टेस्टी है। आप बच्चों के टिफ़िन में भी इसे बनाकर दे सकते हैं, ये इतना healthy और टेस्टी होता है और बहुत ही ईजी तरीके से ये बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, प्लीज़ रेसिपी को आप एंड तक देखिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ना पत्ता गोभी लिया है, आधी पत्ता गोभी ली है और इसे अच्छे तरीके से कद्दूकस कर लेंगे। तो यहाँ पर ना मैंने पत्ता गोभी को अच्छे तरीके से कद्दूकस कर लिया है और इसे एक बाउल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे पत्ता गोभी को। और यहाँ कुछ सब्जियाँ काट कर डालेंगे चॉप करके। तो सबसे पहले ना फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर डाल रही हूँ गाजर। तो ग्रेटेड गाजर डाला है मैंने। और यहाँ पर ना मैंने प्याज ले लिया है और हरी मिर्च ली है बारीक काट के। और यहाँ पर शिमला मिर्च ली है, लाल वाली, पीली और हरी वाली। चॉपर में मैंने चॉप करके डाला है। तो सारी चीज़ों को ना यहाँ पर हम डाल देंगे। और यहाँ पर क्या करेंगे ना फ्रेंड्स, अब इसमें मैं डाल रही हूँ चना दाल। तो यहाँ पर मैंने चना दाल लिया है, अच्छे तरीके से सोक कर लिया था और इसे जार में डाल के अच्छे तरीके से पीस लेंगे। दो तीन लहसुन की कलियाँ डाल देंगे और एक पिंच यहाँ पर जीरा डाल देंगे और इसे अच्छे तरीके से हम पीस लेते हैं। तो यहाँ पर चना दाल पीस के रेडी कर लिया है मैंने और इसी सब्जियों के ऊपर से हम डाल देंगे इसे। तो यहाँ पर चना दाल को हम यहीं पर डाल देते हैं और थोड़ा सा हरा धनिया हम बारीक काट के डाल देंगे। ये ना जो नाश्ता है बहुत ही टेस्टी और बहुत ही इजी बनकर तैयार हो जाता है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। यहाँ ऊपर से हरा धनिया मैंने काट के डाल दिया है और फ्रेंड्स यहाँ पर ना मैं डाल रही हूँ पिसी मिर्च पाउडर थोड़ी सी और हल्दी पाउडर डाल देंगे और स्वाद के अकॉर्डिंग यहाँ पर नमक डाल देंगे फ्रेंड्स। अब ना सारी चीज़ें यहाँ पर डालने के बाद इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर ना हाथों से मैं यहाँ पर मिक्स कर रही हूँ, ये देखिए। सुबह के टाइम इस नाश्ते को आप बनाकर तैयार कर सकते हैं, बहुत ही ईजी है बनाना और बहुत ही healthy है, इसे आप बना सकते हैं सुबह और शाम के नाश्ते में। तो यहाँ पर ना फ्रेंड्स अब क्या करेंगे, बाइंडिंग के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पर चावल का आटा। तो इसे मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पर डाल दी चावल का आटा। जितनी आपको ज़रूरत हो उतना ही आप यहाँ पर चावल का आटा डालिए। तो ये लीजिए, ये हमारा बिल्कुल अच्छे तरीके से बनकर रेडी हो चुका है। अब ना फ्रेंड्स इसे मैं रखती हूँ साइड में। तो ये देखिए यहाँ पे अब इसे मैं रख देती हूँ साइड में और इसके साथ ना बहुत ही मज़ेदार सी मैं चटनी बनाकर तैयार करूँगी। जिसे तो फ्रेंड्स चलिए यहाँ पर रख दिया मैंने साइड में और बढ़िया सी चटनी बना लेते हैं। तो एक जार लिया है, जार में डाल दिया है मैंने यहाँ पर हरी मिर्च, दो चार लहसुन की कलियाँ डाल देंगे और फ्रेंड्स यहाँ पर मैं डाल रही हूँ हरा धनिया और यहाँ पर एक छोटी सी इमली डाल रही हूँ मैं। आप इसके जगह पे दही भी डाल सकते हैं, लेकिन ये मेरी चटनी बहुत ही ज़्यादा हमेशा से ही फेवरेट रही है। यहाँ पे ना मैंने रोस्टेड चना दाल डाल दिया है और यहाँ पे डाला है मैंने मूंगफली और हरा धनिया डाला है मैंने, नमक डाल दिया है स्वाद के अकॉर्डिंग चटनी में, थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे तरीके से यहाँ पर पीस लिया है मैंने।
इसको हम अच्छे तरीके से पीस कर बिल्कुल तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर ना मैंने पीस के निकाल लिया है कटोरी में और ये हमारी बढ़िया सी चटनी, मज़ेदार सी चटनी बनकर बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड्स ना चटनी तो बिल्कुल रेडी हो चुकी है और अब क्या कर रही हूँ ना मैं यहाँ पर ले रही हूँ बेकिंग पेपर और यहाँ पर ना बेकिंग पेपर में ही इसे मैं बनाऊँगी। तो गैस पे मैंने तवा रख दिया है गर्म होने के लिए। तो अब ना हम यहाँ पर इसे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बेकिंग पेपर पे ना मैं इसे रख रही हूँ इस तरीके से और इसे हम चीले की तरह बनाएंगे। तो ये देखिए अच्छे तरीके से यहाँ पर फैला लेंगे। थोड़ा सा हाथों में पानी लगाएंगे, पानी को लगाते हुए अच्छे तरीके से हल्के हल्के हाथों से इसे फैला देंगे। ये देखिए हाथों में बिल्कुल नहीं चिपकेगा, थोड़ा सा पानी लगा के आप इस तरीके से फैलाएंगे तो। तो ये देखिए ये चीला हमारा बिल्कुल इस तरीके से आपको फैला लेना चीले को। और इसे ना अब हम तवे पे डालेंगे। तो सबसे पहले मैं तवे पे थोड़ा सा ऑयल डाल रही हूँ। अच्छे तरीके से तवा गर्म हो चुका है। यहाँ पर ऑयल को अच्छे तरीके से लगा लेंगे और यहाँ पर ना इस चीले को मैं डाल रही हूँ तवे पे। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से ना फ्रेंड्स आपको डालते हुए इसे निकाल लेने हैं। तो ये देखिए कितना परफेक्ट है हमारा चीला तवे पे निकला है। और इसे ना उलट पलट करते हुए अच्छे तरीके से मैं सेक रही हूँ फ्रेंड्स। तो ये देखिए बहुत ही इजी है बनाना और बहुत ही टेस्टी लगता है और ये सारी चीज़ें सब्जियों से बनकर तैयार हुई हैं तो बहुत ही healthy भी है। आप इसे बच्चों को भी दे सकते हैं, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने चीला बनाकर इसे निकाल लिया है। सेम मैं आपको दूसरा चीला भी बनाकर दिखा देती हूँ कि कैसे आपको बनाना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सा ऑयल डालने के बाद यहाँ पर फिर से चीले को डालेंगे और इस बेकिंग पेपर को हटा देंगे। तो ये लीजिए ये हमारा चटनी बिल्कुल रेडी है और थाली में मैं लगा रही हूँ ये चीले। आप इसे वेजिटेबल चीला कह सकते हैं और बहुत ही healthy है और चटनी के साथ तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये लीजिए हमारी थाली बनकर बिल्कुल रेडी है और इसे खाने के बाद आपको बहुत लंबे समय तक भूख भी नहीं लगने वाली है और healthy सा ये नाश्ता बनकर रेडी है फ्रेंड्स। तो ये देखिए ये हमारा कितना बढ़िया चीला बनकर रेडी हुआ है। मैं आपको तोड़ कर दिखा रही हूँ, आपको देखने में ही लग रहा होगा कितना बढ़िया और टेस्टी ये चीला रेडी हुआ है। और इस चटनी के साथ बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है ये चीला। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, एक बार आप बनाएंगे ना फ्रेंड्स तो बार बार इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। तो यहाँ पर ना मैं इस नाश्ते को लेकर आई हूँ मम्मी और विहान के पास। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि विहान पढ़ाई कर रहा था दादी के साथ और मम्मी खा रही हैं। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर रेडी हुआ था। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल।